तो गाईज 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 आज हम जानने वाले हैं कि दिवाली 2024 में कब पढ़ रही है बहुत कंफ्यूजन है लेकिन इस वीडियो में हर कंफ्यूजन आपका दूर हो जाएगा और आपको समझ में आ जाएगा कि दिवाली आखिर पढ़ कब रही सबसे पहले तो कुछ-कु तैयरत होने वाला है यह ऑनके बढ़र होर्वाली नौमबर को दिवाली बंने वाली और पर दिवाली नौमबर तिक हिसास देखें तो उस दिन सूर्य मुहते हैं मिल रहा है तो उस हिसाप से जो मिल ँद्वावली को बननी चीए तो बड़ा कि देखो किनॉजन कितना है वह उस दिन एकत्यस सब्स्क्राइब Case Как captures और व्र्फ तो जितना पड़ा है उससे मेरे को लगा है कि दिदिपावरी लोग दो दिन बनाने वाले हैं पहाडों में एक नॉंबर को बना बनाने इनि 2000 की परफ को बनने वाली 31 अक्टूबर को और पाड़ों बनने वाली एक नॉवर को ऐसा कुछ यहां बर होता दिख रहा है लेकिन इसमें एक और मद्ध यहां बर सामने आ रहा है वह यह कि लोग कहते हैं कि दिपावली की जो पूजा होती है वह रात को होती है लेकिन जो है सब्सक्राइब बढ़ा कंफ्यूजन हो गया है वह इस बार क्या होने वाला है समझ में नहीं आ रहा है हमको तो अगर आप लोग उद्याद हिती के हिसाब से दिपावली मना रहे हैं यानि एक नॉम्मर को दिपावली मना रहे हैं तो उचित समय रहेगा कि आप लोग सवा 5 बजे से लेकर सवा 6 बजे के बीच पूजा कर लें क्योंकि उसके बाद मूरत नहीं है और 31 अक्टूबर को अगर आप दिपावली मना रहे हैं तो रात बर तो मूरत है लेकिन सूर्य उदैने के बहुत गंटों बाद वह मूरत सुरू हो रहा है यानि दो पहर तीन बजे स लिए तो हम आपको यह सला देंगे कि एक नॉमबर को मनाओ और समय पे साथ-साथ पूजा कर लो जो मूरत है यानि सवा 5 देका सवा 6 बजे के बीच में पूजा कर लो सवा 6 बजे के बाद नहीं तो यह हम आपको इसमें सब्सक्राइब गाइस इस वीडियो में तो इतना ही और आप हमें अपना feedback देना बिलकुल मत भूलना आप हमें बताइए कि आप दिवावली कब बना रहे हो और अपने तरकों के साथ बताना तब जाकर comment section में कुछ बात होगी तो मिलते हैं अगली वीडियो में